जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए PROFIT AND LOSS का कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न लेकर के आया हूं, और अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। दोस्तों मैंने सारे शॉर्ट ट्रिक से लाया है, तो आप लोग पूरा वीडियो वॉच करें और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दें दोस्तों। तो चलिए देखते हैं पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है आपका, एक घोड़े को बीस हजार रुपये में बेचने पर पच्चीस परसेंट लाभ होता है। यदि उसे चालीस परसेंट लाभ पर बेचा होता तो घोड़े कितने रुपए में बिकते? सिंपल सा प्रश्न दोस्तों, सारे के सारे प्रश्न आपके दस सेकंड के अंदर बनेंगे। तो देखिए, बीस हजार रुपया में बेचने पर पच्चीस परसेंट लाभ, और जब भी लाभ या हानि होती है तो परसेंटेज में जब भी बात हो तो सौ परसेंट में बात होगा दोस्तों। ये चीज बस इतना ही ध्यान रखना है आपको। तो पच्चीस परसेंट लाभ, तो सौ से बढ़कर के ये कितना हो जाएगा, तो एक सौ पच्चीस परसेंट हो जाएगा। तो एक सौ पच्चीस परसेंट बराबर बीस हजार। तो बोल रहा है कि अगर चालीस परसेंट लाभ पर बेचा जाता तो चालीस परसेंट यानी सौ प्लस चालीस यानी एक सौ चालीस परसेंट, तो एक सौ चालीस परसेंट बराबर तो बीस हजार गुने एक सौ चालीस और बटा में एक सौ पच्चीस आ जाएगा दोस्तों, एक सौ पच्चीस। अब इसको आप काट दीजिए, देखिए पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस और पच्चीस अठे दो सौ और दो जीरो बचा दो जीरो यहाँ दे दीजिए। अब इसको काट दीजिए, सोलह पच्चीस अस्सी, अरे एक जीरो बढ़ रहा है तो एक जीरो और दे दीजिए। अब एक सौ साठ को एक सौ चालीस से गुना कर दीजिए और जब गुना कीजिएगा तो आपका बाईस हजार चार सौ आ जाएगा दोस्तों, बाईस हजार चार सौ यही आपका आंसर हो गया दोस्तों। एकदम सिंपल, सारे के सारे शॉर्ट ट्रिक्स है दोस्तों। तो सही आंसर आपका क्या हुआ, तो बाईस हजार चार सौ सी नंबर आंसर हुआ दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए दूसरे नंबर प्रश्न को दोस्तों। दूसरा नंबर आपका प्रश्न है, एक दुकानदार ने एक साइकिल दस परसेंट हानि पर बेची, वह साइकिल को कितने रुपए में बेचता कि उसे उन्नीस परसेंट हानि होती। यदि दस परसेंट हानि पर विक्रय मूल्य बारह सौ रुपया हो। देखिए दोस्तों, बोल रहा है कि दस परसेंट हानि पर विक्रय मूल्य कितना बारह सौ हो, तो दस परसेंट हानि यानी सौ में आपको दस परसेंट, सौ परसेंट में दस परसेंट घटा दीजिए तो कितना आएगा नब्बे परसेंट। तो नब्बे परसेंट, नब्बे परसेंट बराबर कितना है, तो बारह सौ यहां दिया हुआ है, कितना है तो बारह सौ दोस्तों।
तो बोल रहा है कि 10 परसेंट हानि पर बेच, सॉरी ये 10 परसेंट हानि तो यहाँ दिया हुआ है, ठीक है, 19 परसेंट हानि पर होती यदि साइकिल को कितने रुपए में बेचता उसे 19 परसेंट हानि होती। तो 19 परसेंट हानि अगर 100 में हम 19 घटा देंगे तो कितना बचेगा, इक्यासी परसेंट दोस्तों। तो इक्यासी परसेंट बराबर तो 1200 गुने इक्यासी, एटी वन बटा ये नब्बे कर दीजिए। अब काट दीजिए दोस्तों, ये जीरो ये जीरो, नौ नवा इक्यासी। अब उसको गुना कर दीजिए बारह नवा अठहत्तर से, तो कितना आ जाएगा दोस्तों, 108 और एक जीरो पड़ रहा, बच रहा है, तो दस सौ अस्सी रुपया दोस्तों। आइए आपका आंसर आ गया। तो सही आंसर क्या हुआ, तो दस सौ अस्सी रुपये दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। देखिए एग्जाम में ज्यादा टाइम नहीं रहता दोस्तों, इसलिए टाइम हमको बचाना है, तो जितना शॉर्ट ट्रिक से चले उतना अच्छा है। देखिए तीसरे नंबर प्रश्न को दोस्तों, तीसरा नंबर प्रश्न है, राम ने एक साइकिल एक हजार रुपये में खरीदा और 20 परसेंट लाभ लेकर के उसे श्याम को बेच दिया। श्याम ने उसे 10 परसेंट घाटा सहकर उसे मोहन को बेच दिया। बताइए मोहन ने साइकिल कितने रुपए में खरीदा था। और जब भी इस तरह का प्रश्न रहे तो कुछ भी नहीं करना है दोस्तों। क्रय मूल्य पूछे तो ये हजार, एक हजार जो है यहाँ लिखिए, और 20 परसेंट लाभ यानी 100 प्लस 20 यानी 120 परसेंट, तो 120 बटा परसेंटेज में तो बटा में 100 कर दीजिए, गुना फिर है 10 परसेंट घाटा, 10 परसेंट घाटा यानी 100 में 10 घटा देंगे तो 90 परसेंट और परसेंटेज बटा में 100 दे दीजिए। अब इसको काट दीजिए दोस्तों। अब ये दो जीरो दो जीरो एक जीरो एक जीरो ये एक जीरो एक जीरो बरनवा इठोत्तर से, तो कितना आया दोस्तों, ये दस सौ अस्सी रुपया आया दोस्तों। ठीक है, तो साइकिल कितने रुपए में खरीदा था, तो दस सौ अस्सी रुपया में खरीदा था दोस्तों। आइए आपका आंसर हो गया। तो सही आंसर क्या हुआ, तो बी नंबर हुआ दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। आप लोग पूरा वीडियो वॉच नहीं करते दोस्तों, आप लोग पूरा वीडियो वॉच कीजिए तभी फायदा होगी। आधा देख करके भागने से इधर उधर छटपटाने से कोई फायदा नहीं दोस्तों। जहां भी देखना आपको एक जगह देखिए तभी समझ में आएगा न। थोड़ा सा यहाँ देखिएगा, थोड़ा सा दूसरे चैनल पे देखिएगा तो कोई फायदा होने वाले नहीं है। आपको जहां देखना हो वहां देखिए, लेकिन पूरा वीडियो वॉच कीजिए तो बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए। चलिए अब चौथे प्रश्न को देखते हैं दोस्तों। चौथा प्रश्न आपका, महेश ने एक घड़ी दस परसेंट हानि पर बेचा।
यदि उसे पांच परसेंट हानि पर बेचता तो साठ रुपया अधिक मिलते। महेश घड़ी कितने रुपये में खरीदा था? अब यहां अंतर का बात कर रहे हैं दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। दस परसेंट हानि और यहां पांच परसेंट हानि और साठ रुपया अधिक मिलते, अंतर का बात हो रहा है। तो दस परसेंट हानि यानी नब्बे परसेंट, और यहां बोल रहा है पांच परसेंट हानि तो सौ में पांच घटा दीजिए यानी पंचानवे परसेंट, और बोल रहा है साठ रुपया अधिक मिलता। तो जब भी कम अधिक का बात हो तो वो अंतर का बात होता है दोस्तों, और अंतर यहां निकाल दीजिए। अब अंतर का बात हो रहा है तो अंतर का निकाल दीजिए। ये नब्बे परसेंट ये पंचानवे परसेंट, तो कितना अंतर आ गया दोस्तों? तो अंतर हमारा आ गया पांच परसेंट। और इस पांच परसेंट जो गैपिंग है दोनों में, उसका अंतर क्या है? ये साठ रुपया। तो यानी पांच परसेंट बराबर ये साठ रुपया दोस्तों। तो आपसे पूछ रहा है महेश घड़ी कितने रुपये में खरीदा था? तो खरीदा था यानी क्रय मूल्य सीपी कॉस्ट प्राइस। तो क्या है, खरीदा था, जब भी कॉस्ट प्राइस क्रय मूल्य होता है तो सौ परसेंट होता है दोस्तों। तो यहां लिखिए सौ परसेंट बराबर, तो सौ परसेंट बराबर साठ गुने एक सौ बटा में पांच कर दीजिए। अब काट दीजिए दोस्तों, पांच से इसको बारह बारह में, तो बारह पच्चीस साठ ये कट गया। अब एक सौ को बारह से गुना कर दीजिए तो कितना आ जाएगा, बारह सौ दोस्तों। यही आपका आंसर आ गया। तो महेश ने घड़ी कितने रुपए में खरीदा था? तो बारह सौ रुपये में खरीदा था दोस्तों। चलिए, मुझे उम्मीद है दोस्तों मैंने जो समझाने का कोशिश कर रहा हूं आप लोगों को समझ में आ रही होगी। अगर किन्हीं को समझ में नहीं आ रहा हो तो टेलीग्राम ज्वाइन करें, वहां पे क्वेश्चन को आप सेंड करें कि सर ये क्वेश्चन मुझे समझ में नहीं आई, मैं वहां भी उपलब्ध हूं। आप लोग को हमेशा आप कोशिश करूंगा टाइम निकाल के आपका प्रश्न सॉल्व कर दूं। चलिए देखिए पांचवें प्रश्न को दोस्तों, देखिए पांचों प्रश्न दोस्तों, आप वीडियो को पॉज कीजिए और बनाने का कोशिश कीजिए पांचों नंबर प्रश्न को, देखिए आपसे बनता है या नहीं, क्योंकि सेम प्रश्न दोस्तों। देखिए पांचवा प्रश्न है, एक व्यक्ति अपना फर्नीचर पंद्रह परसेंट लाभ पर बेचा, यदि वह दस परसेंट हानि पर बेचता तो उसे, उसे पांच सौ रुपया कम मिलते। फर्नीचर का क्रय मूल्य क्या है? कॉस्ट प्राइस आपसे पूछ रहा है दोस्तों। तो देखिए पंद्रह परसेंट लाभ, और जब भी परसेंटेज की बात होती है तो सौ परसेंट में होता है, कोई भी काम सौ परसेंट में होता है, या लाभ हो या हानि हो। तो पंद्रह परसेंट लाभ यानी एक सौ पंद्रह परसेंट, और फिर बोल रहा है दस परसेंट हानि, यानी सौ में दस घटा दीजिएगा तो कितना आ जाएगा, नब्बे परसेंट। और बोल रहा है उसे पांच सौ रुपया कम मिलते, यानी अंतर का बात कर रहा है दोस्तों। क्या पूछ रहा है आपसे? अंतर का बात कर रहा है। तो अंतर निकालिए इसका, ये परसेंटेज में है वो रुपया में है, तो एक सौ पंद्रह में नब्बे घटा दीजिए तो आपका कितना आ जाएगा? 25 परसेंट दोस्तों। इस 25 परसेंट का जो गैपिंग है वो 500 रुपया के बराबर है। कितना है दोस्तों? तो 500 रुपया, यानी 25 परसेंट बराबर 500 रुपया। तो पूछ रहा है क्रय मूल्य ज्ञात करें, तो क्रय मूल्य जब भी होता है तो 100 परसेंट होता है, तो 100 परसेंट बराबर तो 500 गुने 100 और बटा में ये 25 आ जाएगा। अब काट दीजिए 25 चौके 100। अब जो है कॉस्ट प्राइस क्रय मूल्य कितना आ गया? 500 को 4 से गुना कर दीजिए, यानी 2000 रुपया। ये आपका आंसर हो गया दोस्तों। तो सही आंसर क्या हुआ? तो सी नंबर हुआ दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। दोस्तों आप लोग सब्सक्राइब कर ले चैनल को दोस्तों, क्योंकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं तो पहला नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे, और मैं प्रत्येक दिन सात बजे वीडियो अपलोड कर देता हूं दोस्तों। चलिए कभी कभी लेट भी होता है, चलिए आप लोग को मैनेज कर सकते हैं। चलिए छठे प्रश्न को देखते हैं दोस्तों। छठा प्रश्न आपका, एक दुकानदार दो टीवी सेटों को एक ही मूल्य पर बेचता है, एक पर 20 परसेंट लाभ होता है, दूसरे पर 20 परसेंट हानि होती है, तो उसे दोनों पर कुल मिलाकर कितने परसेंट लाभ या हानि होती है? चलिए सिंपल सा प्रश्न दोस्तों, ये तो सारे लोग से बन जाएगा। 20 परसेंट लाभ और 20 परसेंट हानि, तो 20 परसेंट लाभ तो 120, और फिर बोल रहा है 20 परसेंट हानि, यानी 80 हानि हो रहा है, तो 100 में 20 घटा देंगे 80, और परसेंटेज में है तो बटा में 100 लिख दीजिए। अब काट दीजिए दोस्तों, एक जीरो एक जीरो एक जीरो एक जीरो, अब कितना आएगा? बारह ठीक छियानवे, नाइन्टी सिक्स आया दोस्तों, लेकिन अभी आपका आंसर नहीं आया है। यहाँ पूछ रहा है कि कुल मिलाकर कितने परसेंट लाभ या हानि हो, होता है, तो लाभ या हानि होता है तो 100 परसेंट में होता है, तो आप इसको 100 में घटा दीजिए, तो ये छियानवे घटाए तो चार परसेंट। तो क्या है दोस्तों, एक चीज ध्यान दीजिएगा आप लोग, अगर 100 से अधिक आता है तो वो लाभ होगा और 100 से कम आता है तो वो हानि होगी। तो यहाँ क्या हुआ, तो चार परसेंट की हानि हुई। ठीक है, क्या है दोस्तों, चार परसेंट की हानि, यही आपका आंसर हो गया दोस्तों। तो सही आंसर क्या हुआ, तो बी नंबर हुआ दोस्तों। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। बस इतना ही करना है दोस्तों कि लाभ और हानि को गुना कीजिए, बटा में सौ लिखिए, और जो आता है उसको सौ में घटा दीजिए। अधिक आएगा तो लाभ होगा और कम आएगा तो हानि होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। सारे के सारे शॉर्ट ट्रिक से लाए दोस्तों, आप लोग पूरा वीडियो वॉच कीजिए और दोस्तों वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दें।
देखिए सातवें नंबर प्रश्न दोस्तों, सातवां नंबर प्रश्न है आपका, एक व्यक्ति दो वस्तुओं में से प्रत्येक को निन्यानवे रुपये में बेचता है। एक पर उसे दस परसेंट लाभ होता है तथा दूसरे पर दस परसेंट हानि होती है। पूरे सौदे में उसे कितने परसेंट लाभ या हानि होती है? चलिए देखिए दोस्तों, सेम प्रश्न है, दस परसेंट लाभ यानी एक सौ दस और फिर बोला दस परसेंट हानि यानी नब्बे। लाभ और हानि को गुना कीजिए और बटा में सौ लिखिए। अब काटिए ये जीरो ये जीरो ये जीरो ये जीरो, अब कितना आया दोस्तों? तो निन्यानवे आए, नाइन्टी नाइन। अब क्या है, आपको बताए थे कि सौ में आप घटा दीजिए, सौ से अधिक आता है तो लाभ होता है और सौ से कम आता है तो हानि होता है। या नाइन्टी नाइन आया दोस्तों, निन्यानवे आया, तो सौ में निन्यानवे घटाएंगे हम तो क्या होगा, एक परसेंट की हानि होगी दोस्तों, क्योंकि सौ से कम आया है। यही आपका आंसर आ गया दोस्तों। चलिए तो सही आंसर क्या हुआ, तो बी नंबर। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। देखिए दोस्तों आठवें नंबर प्रश्न देखिए, आठवां नंबर प्रश्न है, एक व्यक्ति दो वस्तुओं को एक ही मूल्य पर बेचता है। पहली वस्तु पर उसे 20% लाभ और दूसरी वस्तु पर 25% लाभ होता है। यदि पहली वस्तु का क्रय मूल्य दस हजार रुपया हो तो दूसरी वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात करें। थोड़ा सा अंतर है दोस्तों, लेकिन कुछ भी नहीं, ये सारे के सारे शॉर्ट ट्रिक से बनेंगे। तो देखिए ध्यान दीजिएगा, यहाँ बीस परसेंट लाभ, यहाँ पच्चीस परसेंट लाभ होता है। यदि पहली वस्तु का क्रय मूल्य दस हजार रुपया हो तो दूसरी वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात करने बोल रहा है। या दूसरी वस्तु जो है पच्चीस परसेंट लाभ हो रहा है तो एक सौ पच्चीस परसेंट, सौ में जोड़ेंगे हम पच्चीस क्योंकि लाभ हो रहा है, तो एक सौ पच्चीस परसेंट बराबर दस हजार, तो बीस परसेंट लाभ यहाँ है तो एक सौ बीस परसेंट बराबर, तो दस हजार गुने एक सौ बीस और बटा में ये एक सौ पच्चीस आ जाएगा। अब इसको काट दीजिए दोस्तों, तो पच्चीस पचे एक सौ पच्चीस हो जाएगा और पच्चीस चौके सौ, ये कट गया, दो जीरो और काट दीजिए, दो जीरो यहाँ बैठा दीजिए। अब काटिए दोस्तों, पांच से ये चौबीस बार में कट जाएगा। अब चौबीस चौके छियानवे और दो जीरो है, दो जीरो बैठा दीजिए दोस्तों। तो दूसरी वस्तु का क्रय मूल्य क्या आया, तो छियानवे सौ रुपया। ये आपका आंसर हो गया दोस्तों। तो सही आंसर क्या हुआ, तो सी नंबर हुआ दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं दोस्तों।
अब देखिए नौवें नंबर प्रश्न दोस्तों, नौवां नंबर प्रश्न है आपका। देखिए दोस्तों एक बार आप वीडियो को पॉज करके बनाने का कोशिश कीजिए, देखिए आपसे बन जाना चाहिए ये प्रश्न दोस्तों, क्योंकि मैंने जो इससे पहले जो आठवें नंबर प्रश्न को बताया इसी टाइप का है। चलिए आप लोग देख लिए होंगे, मैं बता रहा हूँ। सियाराम अपनी दो कारें बराबर मूल्य पर बेचा, एक कार पर उसे 10% लाभ, दूसरी पर 20% हानि हुई। यदि वह दूसरी कार 1,21,000 में खरीदा हो तो पहली कार का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। अब पहली कार का क्रय मूल्य ज्ञात करने बोल रहा है, तो पहला जो है सो 10% लाभ हुआ है, कितना हुआ है तो 10%, तो 110% 100 में जोड़ेंगे, क्योंकि लाभ या हानि जब भी होती है तो 100 पर होती है, तो ये कितना हो जाएगा, तो हमारा जो है 110% हो जाएगा। सिंपल सा बात है दोस्तों। तो 110% बराबर 1,21,000, ठीक है। तो 20% हानि, यहां बोल रहा है 20% हानि, तो 20% हानि यानी 80% बचा, तो 80% बराबर 80 गुने एक सौ इक्कीस हजार बटा में 110 आ जाएगा। अब क्या कीजिए, ये जीरो और ये जीरो काट दीजिए। अब इसको काटे ग्यारह को ग्यारह ग्यारह इक्कीस, एक सौ इक्कीस हो जाता है, ठीक है। ये कट गया और ये तीन जीरो यहाँ पर बैठा दीजिए। अब ग्यारह को आठ से गुना करेंगे तो अट्ठासी आ जाएगा और तीन जीरो है, तीन जीरो आप यहाँ पर बैठा दीजिए, कितना आ गया, अट्ठासी हजार आ गया दोस्तों। यही आपका आंसर हो गया। तो सही आंसर क्या हुआ, तो बी नंबर हुआ दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। प्रत्येक दिन मैं शाम सात बजे वीडियो अपलोड कर देता हूं, आप लोग जरूर देखें दोस्तों। देखिए अब दसवां प्रश्न देखिए दोस्तों, और पीडीएफ जो है टेलीग्राम पे मैं डाल दूंगा, वहां पे आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। दसवां प्रश्न है आपका, राकेश ने दो साइकिल क्रमशः बारह सौ और पंद्रह सौ रुपये में खरीद कर एक को बीस परसेंट लाभ पर बेच दिया। बताइए दूसरी साइकिल को कितने परसेंट लाभ या हानि पर बेचे कि दोनों साइकिल का विक्रय मूल्य समान रहे। थोड़ा सा कंफ्यूजन डाल दिया एग्जामिनर ने, लेकिन कुछ भी नहीं दोस्तों, ये भी शॉर्ट ट्रिक से ही बनेगा। देखिए दो साइकिल है, एक बारह सौ और एक पंद्रह सौ में खरीदा था, और एक पर बीस परसेंट लाभ, तो दूसरी पर साइकिल को कितने परसेंट लाभ या हानि पर बेचे कि दोनों साइकिल का विक्रय मूल्य समान रहे। यही तो पूछ रहा है, कुछ भी नहीं है।
देखिए दोस्तों कैसे बनेगा सो, ये 1200 और ये 20% लाभ, एक को 20% लाभ पर, तो 1200, एक मिनट, ये 1200 का 20% लाभ तो 120 बटा 100 कर दीजिए, और ये जीरो ये जीरो ये जीरो ये जीरो, अब कितना आ जाएगा, बारह बारह चौवालीस से एक सौ चौवालीस और एक जीरो बच रहा है, तो 1440 रुपया है दोस्तों। अब बोल रहा है कि दोनों साइकिल का विक्रय मूल्य समान हो, बताइए दूसरी साइकिल को कितने परसेंट लाभ या हानि पर बेचे, यही तो पूछ रहा है। तो ये 1440 रुपया में, तो 1440 रुपया में ये जो है खरीदा था, एक मिनट, बेचा था दोस्तों, ठीक है, ये बेचा था, विक्रय मूल्य है, ठीक है। अब 1500 रुपया को इसको बराबर करना है कि ये दोनों का विक्रय मूल्य समान हो, तो ये 1440 रुपया, तो ये और ये खरीदा था 1500 रुपया में, तो ये हानि हो जाएगा। कितना हानि हो जाएगा, तो 1500 माइनस 1440 बराबर 60 रुपया का हानि होगा। ये 1500 रुपया हम जब बेचेगा दोस्तों, दोनों का विक्रय मूल्य समान करना है हमको। ये जब 1500 रुपया में बेचे, बेचेगा, ये तो बेचा था 1440 में, और ये अगर 1500 रुपया में बेचता है तो इसको 60 रुपया की हानि होगी। कितना? 60 रुपया, सॉरी एक मिनट दोस्तों, थोड़ा सा कभी कभी कंफ्यूजन हो जाती है। ये 60 रुपया की हानि होगी दोस्तों। अब 60 रुपया की हानि हो रही है और पूछ रहा है कि कितना परसेंट, तो परसेंटेज में हानि, हानि परसेंट बराबर हानि गुने सौ बटा क्रय मूल्य सीपी, ये इसका फॉर्मूला था दोस्तों। अब हानि हमारा 60 हो रहा है, गुने 100 कर दीजिए और बटा में क्रय मूल्य कितना है तो 1500 है। देखिए यहाँ पे 1500 है, यहाँ 1500 लिख दीजिए। अब इसको काट दीजिए दोस्तों, ये दो जीरो और ये दो जीरो, अब काटिए पंद्रह चौके साठ। अब कितना हानि हुआ दोस्तों, तो चार परसेंट, चार परसेंट हानि, चार परसेंट हानि पर बेचे तो दोनों का विक्रय मूल्य समान हो जाएगा। तो सही आंसर क्या हुआ, तो सी नंबर हुआ दोस्तों। दोस्तों अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दें दोस्तों। चलिए थैंक यू.